मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम कैसी होता है जो कि जंगल में भाग रही होती है फिर वो वहां से निकल कर एक गैस स्टेशन पर जाती है वो गैस स्टेशन वीरान और पूरी तरह बरबाद हो चुका था और वहां पर कैसी के लावा गन भी है और कैसी की हाथ में भी गन होती है इसलिए वो दोनों अपनी अपनी गन्स एक दूसरे पर तान देते हैं उस आदमी ने अपना दूसरा हाथ जैकिट में चुपाया हुआ था जहां से कैसी को कुछ चमकता हुआ दिखाई दे रहा था इसलिए कैसी को उस आदमी प इसके बाद कैसी अपने पास्ट में जली जाती है और अपनी कहानी सुनाने लगती है जहाँ पर हम कैसी को देखते हैं जो कि पार्टी में थी और वो अपनी फ्रेंड्स के साथ पार्टी इंजॉय कर रही थी जहां पर कैसी अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ बाते कर रही होती है और वो अपनी बातों में अपने करीबी फ्रेंड बैंड को डिसकस कर रही होती है कैसी उसके बाद अपने फ्रेंड बैंड से बात भी करती है अगले दिन स्कूल में कैसी को उसकी फ्रेंडिक वीडियो दिखाती है जो कि बलर होती है इसकी बात कैसी घर आ जाती है और न्यूज देखती है टीवी पर जहां पर उसे पता चलता है कि एलियन्स का स्पेश्शिप जमीन पर आया है और उने कोई और नहीं बलकि जमीन पर रहने वाले लोग है ट्रेंड कर रहे हैं और इनसानों ने इन एलियन्स का नाम दी अदर्स रखा है इसकी बात वो एलियन्स यानि दी अदर्स अपनी फर्स्ट वेव रिलीस करते हैं और वो एक रेडियेशन वेव थी जिसके रिलीस होते ही पूरी दुनिया में अलेक्ट्री सिटी डैमेज हो गई जहां पर गाड़ियां, मुबाइल्स और हर अलेक्ट्रिक चीज़ ने काम करना छोड़ दिया और ये चेंजिंग देख कर लोग बहुत ज़्यादा डर गए इसलिए उन्होंने ये जगा छोड़ कर बड़े सिटीस की तरफ मूफ कर लिया फिर एक दिन कैसे और उसका भाई पानी भर रहे होते हैं कि तब भी इस सेकंड वेव भी रिलीज हो जाती है जिसमें उन एलियन्स याने दी अदर्स ने पूरी दुनिया के सिस्टम को चेंज कर दिया जिसका साइड इफेक्ट ये होता है कि अर्थक्वेक और समंधरी तुफान उस समंधरी तुफान से बचने के लिए कैसी अपने भाई को लेकर ट्री पर चड़ जाते हैं जिससे वो दोनों पानी में बहकर मरने से बच जाते हैं लेकिन इस वज़े से उनकी सिटी के साथ साथ पूरी दुनिया में काफी तबाही होती है इसके फोरण बात दे अदर्स थर्ड वेव भी रिलेस कर देते हैं जिसमें वो एक खतरनाक वाईरस को रिलेस करते हैं और इस वाईरस को बर्ड्स के जरीए पूरी दुनिया में भला दिया जाता है इस वेव की वज़े से कैसी की मदर के डेथ हो गई थी क्योंकि वो एक डॉक्टर थी पिर कैसी का फादर अपने बच्चों को लेकर एक कैम्प में चला जाता है जहां पर बहुत सारे टेंट्स लगाए गए थे क्योंकि जितने भी सर्वाइवर्स थे वो यहां पर आकर रह रहे थे पिर एक रात कैसी की फादर उसे गन देते हैं यह कहते हुए कि बेटा जब इसकी जरूरत पड़े तुम इसे यूस कर लेना क्योंकि अब दुनिया में कोई भी ऐसी जगा नहीं बची जो कि सेफ हो हर जगा पर खत्रा है और फिर कुछ दिन बाद वहाँ पर आर्मी आफिसर्स आते हैं और करनल अनाउंस कहता है कि आप लोगों को फिकर करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आर्मी आप लोगों को सेफ करने के लिए आ गई है क्योंकि हम आप लोगों को एक ऐसी जगा पर ले जाने वाले हैं जो कि बिल्कुल सेफ है सबसे पहले आर्मी अपने साथ बच्चों को ले जा रही होती है लेकिन कैसी के भाई का बैग कैम्प में ही रह जाता है इसलिए कैसी उसका बैग लेने कैम्प में जाती है और वहीं पर ही रह जाती है और यहाँ पर कैसी और उसका भाई अलग-अलग हो जाते है फिर उन सब बच्चों के जाने के बाद आर्मी वहां के सारे लोगों को इकठा करती है आर्मी उन्हें बताती है कि 4th wave भी आ गई है जिसमें the others इंसानों को possess कर रहे हैं और possess होने के बाद इंसान ही एक दूसरे को मार रहे हैं वो कहते हैं कि बच्चों में तो काफी असान है ये अडेंटिफाई करना के कौन इंसान है और कौन the others लेकिन बड़े लोगों में ये अडेंटिफाई नहीं किया जा सकता के कौन इंसान है और कौन the others ये बात सुनकर वहाँ पर मुझूद सारे लोग उसे में आ जाते हैं और आरमी से मांग कर देते हैं कि हमें हमारे बच्चों से मिलवाया जाए और वहाँ पर अफरा तफरी मज जाती है लड़ाया होने लगती हैं वहाँ पर लेकिन एंड पर आरमी उन सारे सर्वाइवर्स को मार डालती है कैसी भी ये सब कुछ देख लेती है तब कैसी की फादर उसे कहते हैं कि बेटा यहां से भाग जाओ और फिर जब आरमी वहाँ से चली जाती है तब कैसी अपने फादर की पास आती है और अपने फादर को मरा हुआ देखकर कैसी बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है और अब वो ये बार डिसाइड करती है कि चाहे जो भी हो जाए मैं अपने भाई को तो बचा करूंगी तब ही वो वहाँ से गन लेती है और आर्मी यूनिट की तरफ भागती है चलते चलते वो उस गैस्टेशन के पास आ जाती है जहां पर वो मुवी के स्टार्ट में भी गई थी फिर आर्मी हर जगा से बच्चों को कुलक्ट करके एक सीफ जगा पर ले जा रही थी वो लोग सारे बच्चों को एक-एक टोकन देते हैं और बाद में उन बच्चों का चेक अप करने के लिए उन्हें अंदर भेचा जाता है और तब ही उन बच्चों में बारी आती है कैसी के फ्रेंड यानि बैन की और जब Ben अंदर जाता है तो डॉक्टर उसे बताती है कि दियदर्स इंसानों करो प्ले कर इंसानों पर ही अटैक कर रहे हैं और इसलिए आर्मी को उन सब बच्चों की जरूरत है ताके वो दियदर्स से लड़ने के लिए इन बच्चों को ट्रेन करें यह सारी बाते बता कर डॉक्टर बेन के अंदर एक ट्रेकर इंजेक्ट कर देती है और सेम ऐसा सारे बच्चों के साथ किया जाता है हम कैसी को देखते हैं जो के अपने सफर में होती है फिर वो जंगल से निकल कर रोड पर आ जाती है जहां पर उसे कोई गोली मार कर इंजेट कर देता है जिससे कैसी फोरण बेहोश हो जाती है आर्मी यूनट में हम देखते हैं कि आर्मी बच्चों को ट्रेन कर रही होती है फिफ्ट वेव से लड़ने के लिए कैसी को वहां से एक इवान नाम का लड़का उठा कर अपने साथ ले जाता है जो कैसी को मैडिसन्स वगरा देता है और उस लड़के को कैसी का नाम भी पता था वो इसलिए क्योंके वो कैसी की डायरी पढ़ चुका था फिर कैसी उस लड़के यानि इवान से अपने गन की बारे में पूछती है जिस पर इवान कहता है कि मैं तुम्हारी गर्ण की बारे में कुछ नहीं जानता मेरे पास नहीं है वो इसकी बात कैसी इवान से आर्मी यूनिट का एड्रेस पुछती है और वो ये कहती है कि वहां मैंने जाना है अपने भाई को बचाने के लिए आर्मी यूनट में हम देखते हैं कि कैसी का भाई बैन के ही ग्रूप में होता है वो सब लोग वहाँ पर बैठे होते हैं कि तब ही वहाँ पर डॉक्टर एक लड़की को लेकर आती है और उस लड़की को बैन की टीम में शामिल कर देती है क्योंकि वो लड़की एक काफी अची शूटर थी कैसी देखती है कि इवान काम में विजी है इसलिए वो उस घर को एक्सप्लोर करने के लिए इवान के रूम में जाती है और वहाँ पर कैसी को अपनी गन मिल जाती है और इस वज़े से कैसी डर जाती है और फिर वो वहाँ से भाग ही रही होती है कि तबी इवान आकर उसे पकड़ लेता है कैसी को इवान पर डाउट होता है कि शायद ये मुझे मार देगा लिकिन असल में वो कैसी को दिय अदर से प्रोटक्ट कर रहा था फिर इवान कैसी को घर ले आता है और उसे बताता है कि मैंने तुम्हारी गन इसलिए चुपाई थी कि मुझे डर था कि कहें तुम मुझे शूट करके न मार डालो और वो ये भी कहता है कि शाम को मैं खुद तुम्हें आर्मी युनट ले जाओंगा फिर वो लोग आर्मी युनट के लिए निकल पड़ते हैं रास्ते में इवान कैसी को ट्रेन भी करता है कि कैसे कुद को प्रोटक्ट किया जाएगा करणल बेन को कहता है कि मैं तुम्हें अपनी आर्मी के साथ एक मिशन पर भेज रहा हूं और वो बेन को एक हेलमेट भी दिखाता है और बताता है कि ये हेलमेट स्पेशल दी अदर्स को अडेंटिफाई करने के लिए बनाया गया है और वो सारे लोग इस हेलमेट को पहनेंगे और जब दी अदर्स इनके सामने आएंगे तो लाइट ग्रीन हो जाएगी हम दिखते हैं कि कैसी और इवान एक दूसरे के साथ गूल मिल गए थे जिबकि बेन को आर्मी के बजाए बच्चों के टेम के साथ भेज दिया जाता है मिशन के लिए लेकिन बेन कैसी के भाई को वहीं पड़ छोड़ जाता है दे अदर्स को डिस्ट्रेक्ट करने के लिए वह शूटर एक बस को बलास्ट कर देती है जबकि बाकी लोग एक जगा पर जाकर छुप जाते हैं फिर वह शूटर जब अपने टीम के पास पहुँचते है तो वह अपना ट्रैकर निकाल देती है जिससे अचानक वह भी सबको ग्रीन नज़र आ रही थी ये देखकर बैन को सारी बात समझा जाती है और वह भी अपना ट्रैकर निकाल देता है ट्रैकर निकालने पर वह भी सबको ग्रीन ही नज़र आ रहा था और बेन यहाँ पर आर्मी की सारी चाल समझ चुका था वो सब को समझाने की कोशिश करता है कि यह हमारे लिए एक ट्रैप है जिसमें दी अदर्स हमें फसाना चाह रहे हैं और फिफ्ट वेव कोई और नहीं बलके हम बच्चे हैं और हमारा इस्तामाल दी अदर्स कर रहे हैं बचे हुए इनसानों को मारने के लिए और इसलिए उन्होंने ट्रेनिंग देने के लिए बच्चों को ही चुना क्यूंकि बड़ों की निस्पत बच्चों को चेंज करना आसान है बैन की ये बात सुनकर सारे लोग अपने अपने ट्रैकर्स रिमूफ कर देते हैं और अब बैन को कैसी के भाई की फिकर हो रही थी और वो सब बच्चें को कहता है कि जल्दी से नहीं से बाग जाओ और वो खुद को भी उस शूटर से शूट कर वा लेता है ताकि आर्मे को उस पर शक न हो और वो डिसाइड करता है कि वो कैसी के भाई को बचाने के लिए वापस जाएगा इसके बाद हम कैसी को देखते हैं जहांपर दी अधर्स उन लोगों पर अटेक कर देते हैं लेकिन इवान कैसी को दी अधर्स से बचा लेता है और यहाँ पर कैसी को पता चल जाता है कि इवान कोई इनसान नहीं है बलकि वो भी दी अधर्स में से एक है और यहाँ पर इवान कैसी के सामने खुद को रिवेल करता है वो कैसी को बताता है कि यह कोई पहली मरतबा नहीं हुआ कि जब वो aliens यानि the other जमीन पर आए हों वो बताता है कि मुझ जैसे aliens पहले भी इस दुनिया में आ चुके हैं इवान कहता है कि aliens का मानना ये है कि love सिर्फ एक feeling है और कुछ भी नहीं वो कहता है कि पहले मैं भी ऐसा है सोचता था लेकिन जब मैंने तुम्हें देखा तो मेरी अंदर की इंसानियत जाग गई और यही वज़ा थी कि उसनी अभी तक कैसी को नहीं मारा उसे जिन्दा रखा और मैं तुम्हें gas station से ही follow कर रहा हूँ और follow करने के साथ साथ मैं तुम्हें protect भी कर रहा हूँ यह सुनकर कैसी उस आर्मी यूनट में पहुंच जाती है और तब ही वहाँ पर बैन भी आ जाता है अब क्योंके बैन सब कुछ समझ गया था और आर्मी को भी यह बात पता चिल चुकी थी इसलिए बैन को arrest कर लिया जाता है लेकिन तब ही उनके सामने इवान भी आ जाता है इवान उसे बताता है कि 10 मिनट की बाद इस जगा को destroy कर दिया जाएगा इसलिए तुम जल्दे से अपने भाई को डूंडो और यहां से बाग जाओ फिर कैसी और बैन मिल कर कैसी की भाई को डूंड लेते हैं और वो उस आर्मी उनके से बाहर आ जाते हैं जबके आर्मी बाकी बच्चों को अपने साथ ले जा रही होती है और पिर जब सारे लोग वहां से निकल जाते हैं तो वो जगा destroy होने लगती है तब ही उन लोगों को बच्चाने के लिए बैन की टीम वहां पर आ जाती है वो उन दिनों को बच्चा कर वहां से ले जाती है फिर वो लोग decide करते हैं कि हम लोग new start लेंगे और बाकी बच्चों को बच्चाएंगे आर्मी से और the other से और इसी के साथ ही movie नहीं पर end हो जाती है थेंक्यू फर वाचिंग